हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Welcome back to deeptikitchen। तो आज हम अपनी किचन में बनाने वाले हैं पास्ता, और जिसके लिए मैंने एक कढ़ाई में पानी और साथ में नमक ऐड करके रख दिया है गर्म होने के लिए। हम इसमें ऑयल नहीं डालेंगे क्योंकि पास्ता हमारा स्टिकी नहीं होएगा। थोड़ा सा बस इसको बीच में हम स्टर करते रहेंगे तो कुछ भी पास्ता हमारा एक दूसरे से नहीं चिपकेगा। इसको ढक देते हैं बॉईल होने के लिए। जितने हमारा पास्ता बॉईल हो रहा है इसको शिफ्ट करते हैं हम सेकंड गैस पे। इस पे चढ़ाते हैं हम कढ़ाई, डालते हैं थोड़ा सा तेल। और जो भी मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें वीडियोस को और रेसिपीज़ को ट्राई भी ज़रूर करें, आपको ज़रूर पसंद आएगी। बीच-बीच में हम इसको पास्ता को स्टर करते रहेंगे, देखते रहेंगे। अभी पास्ता हमारा बॉईल नहीं हुआ है अच्छे से, तेल गरम हो चुका है। इसमें ऐड करेंगे दो तीन कलियाँ लहसुन की, मैंने बारीक चॉप्ड कर ली थी। आप चाहे तो, अ, जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डाल सकते हैं। साथ में हम डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज। इनको हल्का सा हम सौटे करेंगे। रेसिपीज़ को ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको सिंपल क्विक इजी रेसिपीज़ आपको ज़रूर पसंद आएगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ब-, ना भूलिएगा। अ, मॉर्निंग में मैंने एक्चुअली सैंडविच बनाया था जिसकी कुछ बेल पेपर्स बच गई थी येलो एंड रेड, तो मैंने वो भी इसमें ऐड कर दी है और टमाटो भी ऐड कर दिया है। साथ में डाला है मैंने एक टेबलस्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी powder and half teaspoon red chilli powder. इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हल्का सा मैंने पानी, ये एक टेबलस्पून या टू टेबलस्पून कह लीजिए, थोड़ा सा पानी लगा के ढक के रख दिया था ताकि हमारी जो वेजीज़ है अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। वेजीज़ हमारी सॉफ्ट हो चुकी है, पास्ता भी बॉयल, बॉयल हो चुका था तो उसको मैंने स्ट्रेनर में निकाल लिया था। इसमें मैंने दो से तीन चम्मच रेड सॉस केचप ऐड कर दिया है। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। केचप भी हमारा मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम साथ में ही ऐड कर देंगे हमारी पास्ता। इनको अच्छे से मिक्स करके पास्ता हमारा रेडी है। बस दो से तीन मिनट इसको थोड़ा सा ढक के रखना है ताकि पास्ता में हमारी जो ग्रेवी या जो भी मसाला है उसका पूरा का फ्लेवर आ पाए। पास्ता रेडी हो चुका है। इसको हम ट्रांसफ़र करेंगे बाउल में। देखिए कितना अच्छा टेस्टी कलरफुल डिफरेंट वेजीज के साथ पास्ता रेडी है। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.